अजीत डोभाल जो पाकिस्तान में सात साल रह करके अपने कर्तव्य को पूरा करता रहा, फ्रूट बेचता रहा, सामान बेचता रहा, कितना बड़ा एक्सपीरियंस था, आज मातृभूमि के काम आया, राष्ट्र के काम आया, मैं सैल्यूट करता
नमस्कार, आप देख रहे हैं abp news, आपके साथ हूं मैं rubika liyakat. वक्त है सीधा सवाल का, लेकिन आज सिर्फ और सिर्फ वो बातें जो सुबह से आप जानना भी चाह रहे हैं और ये भी जानना चाह रहे हैं कि अब आगे होने क्या वाला है। हम कह रहे हैं जय हिंद, और आप भी दुश्मनों की आंखों में आंखें डालकर कहिए जय हिंद। साथ जुड़े हुए हैं, जल्दी से उनका तारुफ करवाती हूं और उसके बाद आ, मेरे सहयोगी सुमित जो हैं वॉर रूम में मौजूद हैं। हमारे साथ M.S. bitta साहब भी है, chairman all India anti terrorist front के हैं, यहाँ हमारे साथ आए हैं। हमारे साथ जीवीएल नरसिम्हा राव साहब हैं जो कि बीजेपी की तरफ से। जीवीएल नरसिम्हा, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, हमारे साथ आ, मैं आपको बता दूं मेजर जनरल के के सिन्हा साहब भी डिफेंस एक्सपर्ट के तौर पर जुड़े हुए हैं। bitta साहब, आतंकवादियों को बचाने के लिए, उनका बदला लेने के लिए अपनी फोर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं।
देखो, सबसे जो अवस्थी जी ने बात कही कि ये टोटल एक ड्रामा है। आज आप शांति की बात कर रहे हैं, जब पाकिस्तान में घुस करके 300 से भी ऊपर आतंकवादियों को हमारे बहादुर जवानों ने उनको समाप्त कर दिया, और अब इमरान खान को पता चल चुका है कि हिंदुस्तान की फौज, हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टियां एक हो चुकी, हिंदुस्तान की सरकार, उन्होंने इसे सोच लिया है कि अब आतंकवाद का खात्मा करना है।
हम्म
देखो, मेरी जो जिंदगी का इतना पुराना अनुभव है, मैं ऐसा ऑपरेशन पहले कभी नहीं देखा। हरमंदर साहब के ऊपर अटैक हुआ था अपने देश के अंदर, वो था, पर दूसरे कंट्री में जाकर के इतनी बहादुरी से इतना बड़ा बदला लेना, 45 जवानों का बदला लेना, पहले 18 का, उनके 45 ठोक के आए, अब हमारे 45 शहीद हुए, उनको 400-300 के करीब मार के आए। अब इमरान खान फंस चुका है। बिल्कुल सही कहा कि इमरान खान की जब पहले नवाज शरीफ थे उनकी कोई बात नहीं, आईएसआई की वहां पे चलती है। अगर इमरान खान सिंसियर है तो हाफिज को, जैसे मोहम्मद को, दाऊद इब्राहिम को कहे जे ले जाओ यहां से, हम आपको सौंपते हैं, छब्बीस ग्यारह के और कितने हैं?
हम्म हम्म bitta साहब, एक सेकंड, बातचीत की मेज पर आ जाइए।
मैं मानता हूं इस चीज को।
ये दावत देना, एक बार नहीं, दो बार नहीं, पाकिस्तान की तरफ से तीन तीन बार देना, लेकिन बचाना किसे उस आड़ में? आतंकवादियों को बचाना। bitta साहब, आप जरा मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान ये बताने की कोशिश तो वो पूरी दुनिया को कर रहा है कि हम तो अमन पसंद मुल्क हैं, हम तो चाहते हैं कि बातचीत कर लीजिए, लेकिन क्या अब भी वो घुटने टेकेगा ये कहते हुए कि आप ले लीजिए इन आतंकवादियों को, हमें हमें पीस चाहिए?
ओसामा बिन लादेन को पूरी दुनिया को पता है, जितने अमेरिका के अंदर इतना बड़ा हमला किया, उसको अमेरिका ने आके वहीं जाके मारा, वहीं ठोका उसको। और दाऊद इब्राहिम जैसे जिन्होंने 93 में बॉम्बे में ब्लास्ट किए, उसके बाद हाफिज, इन्होंने जैसे मोहम्मद, आप देखिए छब्बीस ग्यारह की घटना, पठानकोट की घटना, दीनानगर की घटना, पार्लियामेंट की घटना, जयपुर के अंदर 120-30 लोगों का शहीद हो जाना, अभी की घटना, और उस घटना के अंदर बिल्कुल खुले तौर पे सामने है और हिंदुस्तान की हमारी फौज ने जंग नहीं की है, पाकिस्तान में घुस करके मानवता का पूरी दुनिया में सबूत देकर के, क्योंकि यहीं से ही उसामा बिन लादेन बनने थे, यही बनने थे तीन चार सौ के करीब, जो पूरे देश के अंदर फिर जहर फैलाते।
हम्म।
तो हम कैसे विश्वास करें?
और bitta साहब, abp news बार बार ये कह रहा है ये वॉर अगेंस्ट पाकिस्तान नहीं है, ये वॉर अगेंस्ट टेररिज्म है, और पाकिस्तान को ये बात अच्छे से समझ लेनी चाहिए।
वॉर अगेंस्ट,
अब
पर पाकिस्तान के ऊपर आप विश्वास नहीं कर सकते कि उसके पीछे मकसद क्या है। चुनाव आने वाला है, चुनाव में क्या होगा, यह बहुत बड़ा विषय है। आज तो हम इस चीज को देख लेंगे, पर आने वाले पंद्रह बीस दिन महीने में जो चुनाव है उसके ऊपर आपको सोचना होगा कि किस तरीके से पब्लिक।
कर्नल दानवीर इशारा कर रहे हैं bitta साहब प्रॉक्सी वॉर की तरफ, इशारा कर रहे हैं फिदायीन अटैक की तरफ, इशारा कर रहे हैं उन सारे आतंकवादियों का इस्तेमाल करने के लिए कि यहां पर बातचीत के रट्टे मारे जाओ और वहां पीछे अपना काम किए जाओ। और bitta साहब, इसीलिए मैं शुरुआत आपसे करना चाहूंगी, सापरा साहब हो या राहुल गांधी हो, वो आज ये आरोप लगा रहे हैं कि सर्वदलीय बैठक बुला, बुला देते, आपने बुलाया ही नहीं है, आपने हमें चाय पिलाई, सुनाई अपनी बातें और भेज दिया, तो क्या करना चाहिए फिर?
देखो, मैं पॉलिटिकल बात तो नहीं करूंगा, पर आपने एक बात छेड़ी, राजनीतिक इच्छा शक्ति।
हाँ।
श्रीमती इंदिरा गांधी इकहत्तर की जंग में राजनीतिक इच्छा शक्ति थी, लड़ाई लड़ी इकहत्तर के युद्ध के अंदर और बांग्लादेश पाकिस्तान के कितने टुकड़े कराए। उसके बाद पंजाब में टेररिज्म, छत्तीस हजार बेगुनाहों का खून हुआ, हजारों बहनों के सुहाग उजड़ गए। राजनीतिक इच्छा शक्ति थी पीवी नरसिम्हा राव के वक्त, और उस वक्त हमें मौत का कफन पहनाया था उन्होंने। हमने पंजाब में लोकतंत्र लाना है, हमने पंजाब के अंदर कांग्रेस की सरकार बने, बीजेपी की बने, सीपीएम की बने, सीपीआई की बने, हमारी राजनीतिक इच्छा शक्ति, हमने लोकतंत्र लाना है। पंजाब को अमन शांति छत्तीस हजार बेगुनाहों के बाद दिया।
हम्म।
और आपने देखा होगा जब इंदिरा गांधी जी ने उस वक्त लड़ाई लड़ी और अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पार्लियामेंट के अंदर उनको दुर्गा कहा। राजनीतिक मतभेद आपस में हो सकते हैं, मैं तो फक्र से, फक्र से कहता हूं, मैं कभी नरेंद्र मोदी जी को मिला नहीं, मैं तो फक्र से कहता हूं जो हमला हमने देखा, जो वीडियोस वायरल हुई, जो हमला हमने देखा, मैंने ऐसा नहीं देखा। हम उसको सल्यूट करते हैं, सेना को भी सल्यूट करते हैं और अजीत डोभाल को भी सल्यूट करते हैं। कहां नारायणन सुरक्षा सलाहकार जिसने राजीव गांधी की आईबी का चीफ होके सुरक्षा हटाई और राजीव गांधी जी का पॉलिटिकल मर्डर हुआ, वो सुरक्षा सलाहकार मनमोहन सिंह जी के साथ था। और अजीत डोभाल जो पाकिस्तान में सात साल रह करके अपने कर्तव्य को पूरा करता रहा, फ्रूट बेचता रहा, सामान बेचता रहा, कितना बड़ा एक्सपीरियंस था। आज मातृभूमि के काम आया, राष्ट्र के काम आया। मैं सैल्यूट करता।